दोस्तों, क्या आप भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेली अपडेट होना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं स्टॉक्स Education. यहाँ पे हम आपको डेली बेसिस पे अपडेट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे एनालाइज करें, क्या क्या कैंडलस्टिक चार्ट होते हैं, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में डेली अपडेट्स देते रहते हैं। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कंपनी के डिटेल को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं कैसे स्टॉक की बात करें जो कि ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। कंपनी के डिटेल की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिटेल आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी में जो लिस्टिंग गेन हुआ था वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हुआ था। जब यह कंपनी लिस्ट हुआ था तो काफ़ी बड़े गेन के साथ लिस्ट हुआ था। बहुत पुरानी लिस्टिंग कंपनी नहीं है, अभी हाल ही में यह कंपनी लिस्ट हुआ था। नाम की बात करें तो मैं बात कर रहा ideaforge. अगर इस कंपनी के डिटेल की बात करें तो जब से यह कंपनी लिस्ट हुआ उसके बाद आप देखेंगे कंपनी में लगातार आपको गिरावट देखने को मिला। थोड़ा सा कंपनी स्टेबल होने की भी कोशिश किया, लेकिन उसके बाद अगेन आपको गिरावट देखने को मिला था। अगर इस कंपनी के और डिटेल की बात करें तो यहाँ पे गया कंपनी थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जिस हिसाब से इस कंपनी के रिजल्ट आया उसके बाद इस कंपनी में आपको लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है। कंपनी के आज के डिटेल की बात करें तो आज यह कंपनी साढ़े सात परसेंट के नीचे जाकर क्लोज हुआ है। अगर वहीं इस कंपनी के लो की बात करें तो अभी एक हफ्ते पहले इस कंपनी ने अपना लो बनाया था सात सौ अस्सी रुपए के नीचे, यानी सात सौ छिहत्तर रुपए के आसपास का इस कंपनी ने अपना लो बनाया था। तो ऐसे में इस कंपनी में क्या करना चाहिए, जिन लोगों ने आईपीओ से अभी तक इस कंपनी को होल्ड किया है उन्हें क्या करना चाहिए, और जिन लोगों ने इस कंपनी को ऊपर प्राइस पे बाई कर रखा है यानी कि इसके आसपास बाई कर रखा है उनको क्या करना चाहिए, क्या उन्हें लॉस में एग्जिट करना चाहिए या फिर इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके चलना चाहिए। दोस्तों कंप्लीट डिटेल एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल को। सबसे पहले कंपनी के अगर हम मूवमेंट की बात करें तो आप देखेंगे यह कंपनी जो रजिस्टेंस, अभी जो शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ पे इसमें आपको एक रजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेगा जो कि पचपन दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास का आपको देखने को मिलेगा। दूसरा रिजल्ट भी बुरा आया, यानी कि रिजल्ट जिस हिसाब से एक्सपेक्टेशन था उस हिसाब से नहीं आया, जिसको मार्केट ने कुछ खास पसंद नहीं किया, जिसके कारण इस कंपनी में आपको गिरावट देखने को मिला है। कंपनी के आरएसआई लेवल की बात करें तो ये भी 50 के बिलो में जा चुका है। तो ऐसे में इस कंपनी के साथ क्या करें, सबसे पहले आपको इस कंपनी के फंडामेंटल को समझना पड़ेगा, क्योंकि बहुत पुरानी लिस्टिंग कंपनी नहीं है तो बहुत ज़्यादा चार्ट पर डिटेल अवेलेबल नहीं है। तो आपको इस कंपनी के फंडामेंटल को एनालाइज करने के बाद आगे कंटिन्यू करना चाहिए। तो देखते हैं कंपनी के फंडामेंटल को। दोस्तों सबसे पहले अगर इस कंपनी के हम मार्केट कैप की बात करें तो यहाँ पे आपको तीन हज़ार तीन सौ इकहत्तर करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप देखने को मिलेगा। कंपनी के फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो यहाँ पे आपको तेरह सौ चौवालीस करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप देखने को मिल जाएगा। कंपनी के और डिटेल की बात करें तो यहाँ पे आपको ये जो डिटेल देखने को मिलेगा, प्रमोटर्स होल्डिंग 30.2% का डिटेल देखने को मिलता है।
इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो 102 करोड़ का इस कंपनी का इन्वेस्टमेंट है। कंपनी की इन्वेंट्री की बात करें तो 127 करोड़ का इस कंपनी के पास इन्वेंट्री पड़ा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिटेल आपको देखने को मिलेगा। डेप्ट टू इक्विटी की बात करें जो कि काफ़ी लेस आपको देखने को मिलेगा। कंपनी के इंट्रेंसिक वैल्यू की बात करें तो 680 का है और अभी इस कंपनी का जो करंट प्राइस है वो 808 का है। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। दोस्तों अगर इस कंपनी के आरओई और आरओसीई की बात करें तो यहाँ पे आपको 12 से 14 परसेंट का डिटेल देखने को मिल जाएगा। बुक वैल्यू की बात करें तो एक सौ बावन का डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। यानी ओवरऑल जो इस कंपनी का फंडामेंटल है वो काफी अच्छा है। यानी कि एक ऐसी कंपनी है जिसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जाए तो यह कंपनी लॉन्ग टर्म में एक बड़ा पैसा आपको बनाकर दे जाएगा। देख लेते हैं कंपनी के और डिटेल को। दोस्तों अगर इस कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट की बात करें जिसके कारण इस कंपनी में गिरावट आपको देखने को मिला, तो इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको देखने को मिल जाएगा, जहां पे आप देखेंगे सितंबर 2022-23 में आपको माइनस सेवन पॉइंट एट सिक्स का डिटेल देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इस कंपनी में इतनी बड़ी गिरावट आई है। कंपनी को अगर कंपेयर करें पिछले क्वार्टर से तो आप देखेंगे इस कंपनी का जो आ, सेल रहा है वहां पे आपको 97 का डिटेल देखने को मिलेगा, जबकि अगर बात करें सितंबर 2023 में तो यहाँ पे 23 का डिटेल देखने को मिलता है। अगर इस कंपनी के हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे कुछ अच्छे डिटेल भी आपको देखने को मिलेंगे। मार्च 2022 में आप देखेंगे 159, जबकि अगर बात करें मार्च 2023 में तो 186 का डिटेल आपको देखने को मिलेगा इस कंपनी के सेल में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी के अगर हम बात करें यहाँ पे और डिटेल की तो दोस्तों इस कंपनी के अगर हम बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 41 का इस कंपनी में प्रॉफिट अभी यानी करंट में आपको देखने को मिल रहा है मार्च 23 में। तो दोस्तों इस कंपनी में क्या करना चाहिए अब उसकी बात कर लेते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें तो बेटर है, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रखा है तो मिनिमम दो से तीन महीने के लिए आपको होल्ड करना चाहिए, यानी कि नेक्स्ट क्वार्टर तक आपको इस कंपनी को होल्ड करके चलना चाहिए, क्योंकि उसके बाद इस कंपनी में अच्छी खासी रिकवरी आपको देखने को मिलेगा, कंपनी बड़ा बाउंस बैक भी करेगा। जो लोग बाई करना चाहते हैं बिल्कुल अच्छा खासा मौका है। अगर यह कंपनी आपको सात सौ अस्सी रुपये के आसपास अगेन मिलता है तो पहली किस्त लगाकर इस कंपनी को बाई कर सकते हैं, और यह कंपनी अगर आपको सात सौ बीस रुपये के आसपास मिल जाए तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी को बड़ी मात्रा में भी बाई करके चल सकते हैं। कंपनी अच्छा है, लॉन्ग टर्म में बड़ा पैसा बना कर देगा, लेकिन छोटे साइज का कंपनी है तो अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करने के बाद ही इस कंपनी को बाई करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.